Irfc का शेयर 19 प्रतिशत उछलकर एक साल के नए उच्चतम स्तर पर पहुंचा, विश्लेषकों को और अधिक लाभ दिख रहा है। irfc share की कीमत स्टॉक अठारह दशमलव आठ शून्य प्रतिशत बढ़कर बावन सप्ताह के उच्चतम एक सौ चौंतीस दशमलव सात शून्य रुपये पर पहुंच गया। मल्टीबैगर शेयर में एक साल में करीब 300 फीसदी का उछाल आया है। irfc share की कीमत, कुछ विश्लेषकों ने मोटे तौर पर सुझाव दिया है कि निकट भविष्य में शेयर में और अधिक बढ़त देखने की संभावना है। irfc में आज भारी मात्रा में कारोबार हुआ और बीएसई पर तीन दशमलव एक पाँच करोड़ शेयरों में बदलाव देखा गया। यह आंकड़ा एक दशमलव शून्य नौ करोड़ शेयरों की दो सप्ताह की औसत मात्रा से कहीं अधिक था। काउंटर पर टर्नओवर चार सौ तीन दशमलव पाँच नौ करोड़ रुपये रहा, जिसका बाजार पूंजीकरण एम कैप एक लाख सत्तर हजार आठ सौ तिरासी दशमलव सात आठ करोड़ रुपये रहा। भारतीय रेलवे वित्त निगम लिमिटेड irfc के शेयरों ने सोमवार के कारोबार में अपनी तेज बढ़त हासिल की और एक साल के नए उच्च स्तर पर पहुंच गए। स्टॉक अठारह दशमलव आठ शून्य प्रतिशत बढ़कर बावन सप्ताह के उच्चतम स्तर एक सौ चौंतीस दशमलव सात शून्य रुपये पर पहुंच गया। मल्टीबैगर शेयर में एक साल में करीब 300 फीसदी का उछाल आया है। कुछ विश्लेषकों ने मोटे तौर पर सुझाव दिया है कि निकट अवधि में शेयर में और अधिक बढ़त देखने को मिल सकती है। तकनीकी सेटअप पर समर्थन स्तर एक सौ बीस माइनस एक सौ पंद्रह रुपये क्षेत्र में देखा जा सकता है। उच्च स्तर पर irfc का शेयर एक सौ चौंसठ रुपये तक चढ़ सकता है। एक विश्लेषक ने कहा, मौजूदा स्तरों पर मुनाफा वसूली की सिफारिश की गई है। एंजल वन में senior research analyst technical and derivatives Osho Krishnan ने कहा, irfc ने एक मजबूत उछाल देखा और अज्ञात क्षेत्र में उत्तर की ओर अपना मार्च जारी रखा। ऐसा लगता है कि स्टॉक आगे भी गति बनाए रखने के लिए तैयार है। वर्तमान में समर्थन की एक श्रृंखला देखी जा सकती है एक सौ बीस माइनस एक सौ पंद्रह रुपये क्षेत्र में, जबकि पवित्र समर्थन एक सौ पाँच माइनस सौ क्षेत्र के आसपास है। इसके अलावा चूंकि काउंटर एक अज्ञात क्षेत्र में है जिसमें कोई विशिष्ट तकनीकी प्रतिरोध नहीं है, इसलिए सलाह दी जाती है कि नियमित रूप से मुनाफे को पीछे रखना जारी रखें। प्रभुदास लीलाधर के तकनीकी अनुसंधान विश्लेषक शिजू कुथुपालिकल ने कहा, पिछले तीन सत्रों में स्टॉक में अच्छी तेजी देखी गई है और यह क्रमशः एक सौ चौदह रुपये और एक सौ छब्बीस रुपये के हमारे लक्ष्य को पूरा कर चुका है। पूर्वाग्रह मजबूत बनाए रखने के साथ हम आगे बढ़ने की उम्मीद करते हैं।
एक सौ अड़तालीस माइनस एक सौ चौंसठ रुपये के अगले लक्ष्य के लिए आगे बढ़ें। मौजूदा स्तर से समर्थन 125 रुपये क्षेत्र पर होगा और 114 रुपये के स्तर से नीचे केवल एक निर्णायक उल्लंघन समग्र प्रवृत्ति को कमजोर करेगा। डीआरएस फिनवेस्ट के संस्थापक रवि सिंह ने कहा, निकट अवधि में स्टॉक में 150 रुपये का स्तर देखने को मिल सकता है। 120 रुपये पर सख्त स्टॉप लॉस रखें। टिप्स दो ट्राड्स के आर रामचंद्रन ने कहा, IRFC में तेजी है, लेकिन दैनिक चार्ट पर 140 रुपये के अगले प्रतिरोध के साथ ओवरबॉट भी किया गया है। निवेशकों को मौजूदा स्तरों पर मुनाफा बुक करना चाहिए क्योंकि 120 रुपये के समर्थन के नीचे दैनिक बंद होने से निकट भविष्य में निन्यानवे रुपये का लक्ष्य मिल सकता है। अवधि ये रिपोर्ट आने के बाद कि इस क्षेत्र के लिए बजट आवंटन रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच सकता है, अधिकांश रेलवे काउंटरों पर भारी लाभ देखा गया। आईडीबीआई कैपिटल के सेक्टर विश्लेषक इंफ्रा विशाल पेरीवाल ने कहा, बजट नजदीक आने के साथ रेलवे शेयरों में आज तेज बढ़त देखी गई। ये सेक्टर के लिए रिकॉर्ड आवंटन की उम्मीद पर हो सकता है। IRFC में आज भारी मात्रा में कारोबार हुआ और बीएसई पर तीन दशमलव एक पाँच करोड़ शेयरों में बदलाव देखा गया। यह आंकड़ा एक दशमलव शून्य नौ करोड़ शेयरों की दो सप्ताह की औसत मात्रा से कहीं अधिक था। काउंटर पर टर्नओवर चार सौ तीन दशमलव पाँच नौ करोड़ रुपये रहा, जिसका बाजार पूंजीकरण एम कैप एक लाख सत्तर हजार आठ सौ तिरासी दशमलव सात आठ करोड़ रुपये रहा। अस्वीकरण बिजनेस टुडे केवल सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए शेयर बाजार समाचार प्रदान करता है और इसे निवेश सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। पाठकों को कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले एक योग्य वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है।